अब बता रहे हैं कि अगर कोई व्यक्ति नाम जप करता है तो नाम जप करने का क्या प्रभाव पड़ेगा उस व्यक्ति के ऊपर। जो भी व्यक्ति हरि नाम लेता है तो उसके ऊपर उसका, उसके व्यक्तित्व पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा नाम लेने से, है ना? उसका क्या लाभ होगा, क्या फायदा मिलेगा उसको। तो इसके सात फायदे बताए गए हैं, है ना? कितने? सात फायदे, जो कि शिक्षाष्टकम के सबसे पहले श्लोक में, शिक्षाष्टकम के सबसे पहले श्लोक में नाम जप के सात फायदे बताए गए हैं। उसका एक एक करके हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला जो फायदा है वह है चेतो दर्पण मार्जनम, कि हमारे चित्त के दर्पण की सफाई होती है। हम मनुष्य के चित्त को की तुलना एक दर्पण से किया गया है। दर्पण में हम क्या करते हैं? अपना चेहरा देखते हैं, है ना? दर्पण में हम लोग चेहरा देखते हैं। लेकिन अगर दर्पण पे अगर धूल जमा है तो दर्पण होते हुए भी हम अपना चेहरा उसमें नहीं देख सकते, क्योंकि उस पर धूल जमी हुई है। तो अगर हम चाहते हैं कि हम अपने चेहरे को देख सकें, हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा? उस धूल को हटाना पड़ेगा, साफ करना पड़ेगा। तो उसी तरह से जो चित्त है हमारा एक दर्पण के समान है। उसी चित्त में जो है हम अपने आत्म स्वरूप को दर्शन कर सकते हैं। हमारा क्या स्वरूप है भगवान के धाम में, है ना? भगवान के धाम में हम कौन से रस में हैं? वात्सल्य रस, माधुर्य रस, सख्य रस, दास्य रस, कौन से रस में है? हमारा क्या स्वरूप है, है ना? तो उसको हम नहीं समझ पाते अभी। क्यों? क्योंकि हमारा जो आईना है उस पर क्या है? धूल जमा हुआ है, है ना? वो धूल क्या है? अनर्थ का धूल है, जो कलमश जिसको बोलते हैं, है ना? तो वो सबसे पहले जप करते हैं तो सबसे पहला जो जप का जो प्रभाव है वो है कि उस धूल को साफ करता है जब, है ना? फिर दूसरा क्या है? भव महादावाग्नि निर्वापणम, है ना? भव महादावाग्नि निर्वाप। एक बार जैसे ही वो धूल जितनी मात्रा में साफ होती जाएगी, काम, क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार, ये गंदगी है, भौतिक संसार को भोगने की लालसा, ईश्वर कंट्रोल करना। अब हम सब हम देखते जनरली एक व्यक्ति चाहता है कि हर व्यक्ति हर चीज हमारे हिसाब से चले, जिसको कहते हैं कंट्रोलर मेंटालिटी, ईश्वर भाव।
और हर चीज मेरी हो, है ना, इसको बोलते हैं प्रोप्राइटरशिप ना। प्रोप्राइटरशिप का मतलब क्लेम करना कि सब कुछ मेरा हो, मेरा है ये, मेरा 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 ना। और फिर भोक्ता का भाव कि मैं भोगता हूँ, सबको एंजॉय करने का भाव। तो ये कलमश है हमारा, जो छह रूपों में प्रकट होता है। इसको अहंकार भी बोलते हैं, फॉल्स ईगो। फॉल्स ईगो का मतलब क्या है कि मैं कंट्रोलर हूँ, मैं ईश्वर हूँ, मैं सबका स्वामी हूँ, मैं सबका भोक्ता हूँ, ये भावना है ना, इसको कहते हैं अहंकार, मिथ्या अहंकार। और सच सच्चा अहंकार क्या है कि नहीं, कृष्ण जो है वो सबके स्वामी हैं, कृष्ण सबके ईश्वर हैं और कृष्ण सबके भोक्ता हैं। जो भगवद गीता में भगवान ने कहा, भोक्तारम यज्ञ तपसाम सर्वलोक महेश्वरम सुहृदम सर्वभूतानाम ज्ञात्वा माम शांति परीक्षति। ये कृष्ण है, कृष्ण जैसे चाहेंगे वैसे चलेगा संसार, और हम लोगों को उनके हिसाब से चलना पड़ेगा। और कृष्ण बोलते हैं कि अब तुमको मैं मारना चाहता हूं तो ठीक है, आप मार दो, मारो बीरा को भी जो इच्छा तो हार, है ना। तो ये तैयार रहना, yes Krishna, Krishna I want to kill you, okay very good, I am ready, kill me if that pleases you, <laughs> है ना। फिर कृष्ण आपको बोलते हैं कि मैं तुमको चाहता हूं कि अब तुम समाप्त हो जाओ इस संसार से, तो आप क्या बोलेंगे? माला इतना किया क्या फायदा हुआ, है ना, कोई फायदा नहीं हुआ माला करने का, प्रभु तो मेरा साथ ही नहीं दे रहे हैं, है ना। तो इसका मतलब क्या है कि हम कृष्ण के अनुसार नहीं चल रहे हैं, बल्कि हम कृष्ण को अपने अनुसार चलाना चाहते हैं। और ज्यादातर लोग आप देखेंगे इस संसार में कि वो चाहते हैं कि भगवान हमारे हिसाब से चले, संसार हमारे हिसाब से चले, है ना, या कम से कम बाकी तो नहीं, कम से कम इस्कॉन हमारे हिसाब से चले, है कि नहीं, या कम से कम मेरे परिवार के लोग मेरे हिसाब से चले, है ना। लेकिन ऐसा होता नहीं है, है ना। तो जब हम जप करते हैं तो हमको समझ में नहीं, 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 मैं उल्टा सोच रहा हूँ, मुझे भगवान के हिसाब से चलना है, जैसे भगवान चलाएंगे वैसे हम चलेंगे। जैसे एक होता है क्या उसको पपेट, क्या पपेट शो, पपेट को क्या बोलते हैं हिंदी में? कठपुतली। कठपुतली, हमें भगवान का क्या बनना है? कठपुतली। जैसे नचाए तैसे करे नृत्य। एकल ईश्वर कृष्ण आर सब वृत्ति। एकमात्र ईश्वर कृष्ण है, हम सब उनके नौकर हैं, कठपुतली है उनके हाथ की। वो जैसे नचाएँगे वैसे नृत्य करने के लिए हमें तैयार रहना चाहिए। नचाओ नचाओ प्रभु, नाचाओ से मते काष्ठेर पुतली जत नचाओ से मते। श्रील प्रभुपाद जी जब अमेरिका गए तो वहाँ पे जब इस्कॉन नहीं बना था, अभी शुरुआत ही हुई थी, तो उन्होंने जो गीत लिखा उसमें ये लिख रहे हैं कि हे प्रभु, मुझे समझ नहीं आ रही कि आप यहाँ पे मुझे क्यों लेके आए हैं, है ना। मैं क्या करूँगा यहाँ आकर, कोई कौन मेरी बात सुनेगा, कौन मैं लेक्चर दूँगा तो सुनेगा। आज हम लोग प्रभुपाद जी की पूजा कर रहे हैं, लेकिन उस समय जब प्रभुपाद जी गए थे अमेरिका, तो देख के लोगों का हक्के बक्के हुए कि कौन, कौन सुनेगा भागवत और गीता यहाँ पर, सब माया में लगे हुए हैं, भाग रहे हैं, पैसे के पीछे भाग रहे हैं, सांसारिक चीजों के पीछे भाग रहे हैं। तो भगवान को बोलते कि लेकिन प्रभु आपने मुझे लेकर आए हो यहाँ पे, तो जरूर आपका कुछ उद्देश्य होगा, आप मुझे यूज कीजिए, एंगेज कीजिए जैसे आप चाहते हैं, नचाइए मुझे, मुझे अपनी कठपुतली बनाइए और नचाइए, जैसे आप नचाना चाहते हो वैसे नचाइए। आप चाहते हैं तो मुझे कुछ चाहते हैं मेरे माध्यम से कराना तो कराइए, नहीं चाहते तो नहीं कराइए, है ना। तो इसको कहते हैं भगवान के हाथ का यंत्र बनना, है ना। हम कलम बन जाए और भगवान हमारे द्वारा लिखे, है ना। हम कलम बन जाए उनका और वो क्या करें, लिखें। तो जब कोई बढ़िया किताब लिख देता है तो किसको क्रेडिट मिलता है, कलम को मिलता है या जो लिखता है? <laughs> जो लिखता है ऑथर को, है ना, पेन को नहीं। उस तरह से अगर कोई क्रिकेटर सेंचुरी बना देता है या मैन ऑफ द मैच मिलता है तो उसको बैट ऑफ द मैच नहीं मिलता है। <laughs> है? बैट ऑफ द मैच किसी को मिला कभी नहीं। मैन ऑफ द मैच जिसने मारा है उस सेंचुरी, बैट को नहीं मिलता है। बैट को तो कोई देखता भी नहीं कहाँ गया, कौन सा बैट था, है ना। तो उसी तरह से हम सब भगवान के बैट हैं। क्या है? बैट हैं। और जैसे वो नचाएँगे वैसे नाचना है, जैसे घुमाएँगे घूमना है। और उससे जो लाभ होगा, हम, हम लोग जो भी अगर अच्छा करते हैं कुछ चीज तो क्रेडिट किसको जाना चाहिए? भगवान को जाना चाहिए। खुद को क्रेडिट नहीं लेना है, है ना। कोई भी अच्छा कार्य हो गया तो क्रेडिट भगवान को देना है, है ना। तो इस प्रकार से आ, इसको कहते हैं सच्चा अहंकार।
है ना, सच्चा अहंकार। तो जब इसमें स्थित होकर जब हम जप करेंगे, सच्चे अहंकार में स्थित होकर, तो तुरंत हमारे काम, क्रोध, लोभ, ईर्ष्या, द्वेष, अहंकार सब धीरे धीरे खत्म होता जाएगा। और जितनी मात्रा में ये सब खत्म होगा उतनी मात्रा में हमको मानसिक शांति का एहसास होगा। हम रियलाइज कर पाएंगे कि हम शरीर नहीं है, हम मन भी नहीं है, हम बुद्धि भी नहीं है, हम अहंकार भी नहीं, हम इन सबसे ऊपर उठे आत्मा है। मन से हम प्रभावित नहीं होंगे, मन कुछ भी करेगा उससे हमारा कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो जब ये अवस्था हो जाते हैं तो फिर भव महादावाग्नि निर्वापणम, फिर संसार के सुख दुख, है ना, मान अपमान, हानि लाभ, इस सबसे हम प्रभावित नहीं होते, हमको ये कष्ट सताएंगे नहीं। कोई हमको अपमानित कर देगा तो हमको थोड़ा भी बुरा नहीं लगेगा, है ना, वो कोई कष्ट नहीं होगा, है ना। क्यों? क्योंकि हम अपने आप को शरीर मानते नहीं हैं, मन मानते नहीं हैं, हम उससे ऊपर उठ चुके हैं, है ना। तो ये भव महादावाग्नि निर्वापणम की अवस्था है ना। और फिर तीसरा, तो ये दूसरा फायदा है कि तुरंत कष्टों से निजात, छुटकारा मिल जाएगा आपको, है ना। आपका मन जो है शांत रहेगा। जैसे भगवान गीता में कहते हैं कि आपूर्यमाणम अचलः प्रतिष्ठम समुद्रमापः प्रविशन्ति यद्वत् तद्वत् कामा यः प्रविशन्ति सर्वे स शांतिम आपनोति न काम कामी। दूसरे अध्याय का सत्तर नंबर श्लोक कि जिस प्रकार से एक समुद्र होता है, समुद्र का जल जो है हमेशा एक ही लेवल पे रहता है। कभी नहीं देखेंगे समुद्र में बाढ़ आ गया और पानी ओवरफ्लड हो गया, कभी ऐसा नहीं हुआ। हजारों नदियां समुद्र में जाके मिल रही हैं, लेकिन समुद्र का स्तर उतना का उतना ही है। और बाल्टी कप में दो मग पानी डाल दीजिए, लेवल ऊपर आ जाता है, है ना। तो कहते हैं कि जो, जो योगी होता है, योगी, उसका मन समुद्र की तरह होना चाहिए। इसमें हजारों इच्छाएं प्रविष्ट कर रही हैं। तद्वत कामा यह प्रविशन्ति सर्वे, फिर भी वो उससे प्रभावित नहीं होता है। विहाय कामान्य सर्वान पुमान सरति निष्प्रिय निर्ममो निरहंकार स शांतिम अधिगच्छति। शांति को प्राप्त करेगा कौन? जो निष्प्रिय हो चुका है, जो विहाय कामान्य सारी इच्छाओं को त्याग चुका है, इच्छा नहीं करता है, है ना। हम लोग क्या इच्छा करते हैं? धन, संपत्ति, सम्मान, इच्छाएँ करते हैं ना, अच्छा बढ़िया प्रसाद, भोजन टेस्ट मिले, प्रसाद टेस्टी होना चाहिए, है ना। मिल गया तो ठीक है, टेस्टी मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला तो भी ठीक है, मिल गया तो खा लिए, नहीं मिला तो नहीं, कोई बात, फिर भी कोई दिक्कत नहीं। मिल गया, टेस्टी बना है, ओके ठीक है, लाइए खाएँगे। अच्छा टेस्टी नहीं बना है, कोई बात नहीं, लाइए खाएँगे उसको भी, है ना। जो भी मिल जाए उसी में संतुष्ट रहना, इसको कहते हैं कामान्य सर्वान विहाय। विहाय मतलब सब त्याग दिया। कामान्य, कामान्य मतलब इच्छाएँ। हम्म? और पुमान सरति निष्प्रिय, निष्प्रिय हो चुका है, स्पृह मतलब इच्छा, कोई इच्छा नहीं करता है, है ना। निर्ममो, निर्ममो मम, ये देखिए मेरा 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 मेरा। हम्म। कोई चीज मेरी नहीं है, है ना। हालाँकि ड्यूटी है तो करता है, है ना। जो पारिवारिक जीवन में है तो आप बोलेंगे ना ये मेरा पुत्र है, ये मेरे पति है, ये मेरे पत्नी है, वो बोलता है व्यवहारिकता के लिए, लेकिन उनसे दिल में पूछा जाए, अंदर पूछा जाए कि ये कौन है आपके, बोले हमको तो अब मैं कौन हूँ खुद ही नहीं पता, उसको क्या बताऊँ। ये हम के ने हम है, मैं कौन हूँ आज तक समझ नहीं पाया, तो उसके बारे में क्या बताऊँ, है ना। पर फिर भी इस संसार में जब तक हैं हम, इस संबंध में हम लोग स्थित हैं, लेकिन वास्तव में हमारा क्या संबंध है, क्या स्वरूप है, हमको पता नहीं है कि नहीं। तो इस, जब हम उस स्थिति को प्राप्त होंगे, जब हम समझ पाएंगे कि नहीं वास्तव में मैं कौन हूँ मुझे तो पता ही नहीं अभी, तो निर्मम हो पाएंगे। क्या हो जाएंगे? निर्मम, निर अहंकार। मैं कौन हूं? मैं Krishna के दासों का दास हूं। तो अहंकार क्या है? मैं स्वामी हूं, मैं सबका बॉस हूं, सब लोगों को मैं अपनी उंगली पर घुमाऊंगा, नचाऊंगा ऐसे, उधर जाओ, उधर जाओ, बैठ जाओ, खड़े हो जाओ। ये अहंकार है ना, अहंकार है। बैठो, मैंने बोला बैठने के लिए, बैठ जाओ, ये अहंकार हो गया है ना। मैंने बोला ना बैठने के लिए, बोला कि नहीं बोला, क्या बोला मैंने, बैठो, <laughs> अहंकार हो जाएगा। आपको अगर हम डांट रहे हैं तो किसी के फायदा हो रहा है तो डांट सकते हैं, बट उससे मान लीजिए डांटने के बाद भी वो बाप की बात नहीं मान रहे तो क्या करेंगे, छोड़ दीजिए, कोई बात है ना, बहुत ज्यादा उस पर प्रभावित नहीं होना चाहिए उससे। As a matter of duty, क्या मैटर ऑफ ड्यूटी करिए, संबंधों को निभाइए, सब कुछ करिए, लेकिन अंदर से हमें डिटैच रहना चाहिए, अंदर से डिटैच रहना चाहिए। हमने बोला कि मेरा फैमिली मेंबर है, इनसे मेरे को एक्सपेक्टेशन है, वो मेरी बात सुनेंगे, लेकिन उन्होंने नहीं सुना तो क्या करेंगे? हाँ, कोई बात नहीं, ठीक है, डिटैच रहने का। तो देहात्म बुद्धि से ऊपर उठना, लेकिन भक्ति में जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम ये सबसे ऊपर उठ जाते हैं, है ना। कोई हमारे साथ दुर्व्यवहार किया है तो वो सब हम लोग, वो हम वो चीजें हमको परेशान नहीं करता है। इसने हमको बहुत पहले दुर्व्यवहार किया, अभी भी कर रहा है, ठीक है, है ना। तो उसके प्रति बहुत ज्यादा हम डिस्टर्ब नहीं होंगे उसको देखकर, है ना, क्योंकि आ, वो चीज जो है वो हम ये समझ पाएंगे कि ये भौतिक संसार में सब तो होता ही है, है ना। जब हम इस शरीर में हैं तो मैं तो शरीर हूँ नहीं, तो उसने मेरे शरीर को नुकसान किया, मेरी प्रतिष्ठा को, मेरी, उसने मेरी निंदा की, उसने मेरा चुगली किया दूसरे से, इसलिए मैं उससे बहुत गुस्सा में हूँ, है ना। अरे तो आपका चुगली, मेरा, मेरा इज्जत उसने मिट्टी में मिला दिया। अरे आपका इज्जत क्या है, पहले तो ये बताओ कि आप क्या हो, उसके बाद तो आपकी इज्जत आती है। पहले ये समझो कि आप हैं कौन, फिर उसके बाद आपकी इज्जत। अभी तो फॉल्स प्रेस्टीज है ना सर, है ना। तो जो व्यक्ति आत्मज्ञानी होता है, ज्ञान में स्थित होता है, तो वो इस सब चीजों से प्रभावित नहीं होता है। इज्जत, प्रतिष्ठा, ये सब ठीक है, अगर प्रयास करता है कि इज्जत खराब ना हो, लेकिन अगर नहीं भी हुआ तो ठीक है, क्या कर सकते हैं, है ना। तो इस तरह से भव महादवाग्नि निर्वापन, ये दूसरा फायदा है। जैसे जैसे जप में रुचि बढ़ेगी तो हमारे अंदर ये गुण विकसित होता है। इसलिए व्यक्ति प्रसन्न चित्त रहेगा, हर परिस्थिति में हमेशा प्रसन्न रहेगा, वो किसी चीज से परेशान नहीं होता है। दूसरे, दूसरा है कि अब तीसरा जो फायदा है वो है श्रेय कैरव चंद्रिका वितरणम, है ना।
कैरव का अर्थ है कमल, है ना? कुमुद कुमुद का जो पुष्प होता है उसको कैरव बोलते हैं। एक होता है कमल होता है और एक होता है कुमुद, कुमुदिनी बोलते हैं उसको। तो कमल जो है वो कब खिलता है? सुबह खिलता है, सूर्य के साथ। सूर्य जैसे उदय होगा तो कमल ऐसे खिलेगा, उसकी पंखुड़ियां खिलेंगी, और फिर जब सूर्य अस्त होगा तो फिर से धीरे धीरे बंद हो जाता है। लेकिन कुमुदिनी का उल्टा है, कुमुदिनी शाम में जैसे चंद्रमा उगता है तो वो खुलता है, और सुबह होते होते चंद्रमा के अस्त होने से बंद हो जाता है। यहाँ पे कैरव की बात हो, कैरव का मतलब है कुमुदिनी। और चंद्रिका, चंद्रिका के साथ साथ वो खुल खुलता है ना रात में, रात में खुलता है, उसकी पंखुड़ियां ऐसे खुलती है, है ना, अलग अलग, पहले ऐसे बंद रहेगा, धीरे धीरे एक खुलेगा, फिर दूसरा खुलेगा, फिर तीसरा खुलेगा, पंखुड़ी खुलता जाएगा ना, पूरा फैल जाता है। <clears throat> और चंद्रमा की किरणें जब उस पर पड़ती हैं तब वो खुलना शुरू। तो चंद्रमा कहाँ है और कुमुदिनी कहाँ है, बहुत डिस्टेंस है दोनों के बीच में, है ना? हाँ, कितना डिस्टेंस है देखिए, लेकिन उतने दूर से उसके अंदर इतनी शक्ति है कि उसको खोल देता है, उसके कपाट को, है ना? <laughs> उसकी किरणों में इतनी शक्ति है कि वो उसके कपाट को खोल देता है, चंद्रमा की किरणों में। उस तरह से भगवान हमसे बहुत दूर हैं, है ना, लेकिन उनका जो नाम है वो चंद्रमा की किरणों की तरह है, और हमारा हृदय जो है वो चंद्रिका कैरव की तरह है, कैरव कुमुदिनी की तरह है। और उस पर बार बार Hare Krishna Hare Krishna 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 इसकी ध्वनि जब पड़ती है जाके उस पे, तो धीरे धीरे हमारे हृदय के कपाट खुलने लगते हैं ऐसे, बिल्कुल एक एक करके एक एक करके ऐसे खुलते जाएंगे पंखुड़ी, और उससे दिव्य रसों का आस्वादन होता है ना। Krishna के प्रति नाना प्रकार के भाव प्रकट होते हैं, है ना। कभी Krishna से प्रेम होगा, कभी है ना उनसे विरह का आभास होगा, कभी मिलन का आभास होगा ना। कभी Krishna से बात करेंगे, कभी हंसेंगे, कभी रोएंगे, कभी नाचेंगे, कभी गाएंगे, है ना। इस तरह के नाना प्रकार के हृदय में क्या प्रकट होते हैं, भाव प्रकट होते हैं, है ना, केवल नाम के प्रभाव से, है ना। और अलग अलग पंखुड़ियां खुलती जाएंगी और अलग अलग प्रकार के सात्विक, शुद्ध सात्विक भाव प्रकट होते हैं हृदय में। <clears throat> तो उसको बताया श्रेय कैरव चंद्रिका वितरणम। <clears throat> तीसरा फायदा। चौथा प्रभाव क्या है? विद्या बधु जीवनम।
केवल हरिनाम करने से सारे अज्ञान प्रकट, आप कोई शास्त्र मत पढ़ो, केवल हरिनाम करो। हरिनाम में इतनी शक्ति कि शास्त्रों का सारा ज्ञान आपके हृदय में प्रकट हो जाएगा। इसको तो विद्या का, विद्या को तुलना किया गया वधु से। वधु मतलब पुत्र वधु बोलते हैं न, नवज्योति। तो विद्या की जो वधु है उसका जीवन है हरिनाम। आपने सारे शास्त्र पढ़ लिए लेकिन हरिनाम नहीं किया तो वो शास्त्र को पढ़ना बेकार। क्यों? क्योंकि पढ़ने के बाद जो उसमें आनंद बताया गया वो आपको मिलेगा ही नहीं। दिखेगा, पता चल जाएगा, लेकिन आस्वादन नहीं हुआ। आस्वादन तब होगा जब हम हरिनाम करेंगे। तो जीवन, विद्या का जीवन है हरिनाम। कोई शास्त्र पे बहुत पारंगत हो लेकिन उसको उसका लाभ नहीं मिलेगा, वो आनंद को आस्वाद जानेगा कि इसमें आनंद है लेकिन महसूस नहीं कर पाएगा जब तक तो वो हरिनाम नहीं करेगा। हाँ। <laughs> है? क्यों ज्ञान होगा? तो वो जो विद्या वधु जीवन जो उसमें प्रॉमिस किया, जो हम पढ़ते हैं वो उसको हम महसूस भी कर पाएँगे जब हरिनाम करेंगे तो। और फिर क्या होगा? आनंद आमुदी वर्धनम, आनंद का समुद्र बढ़ने लगेगा दिन पर दिन, बहुत आनंद, हृदय में आनंद का अनुभव होगा और हर कदम पर अमृत का आस्वादन होगा, पूर्ण अमृत आस्वादन। और सर्वात्मा स्नपनम, जितने जीव हैं सबका स्नान कराता है हरिनाम। स्नान मतलब सबका स्नान हो जाएगा। स्नपनम मतलब स्नान, वो अंदर और बाहर से पूरी तरह पवित्र हो जाएँगे सब लोग। हाँ, तो ये कितना हो गया? सात फायदे हो गए। पहला चित्त दर्पण मार्जनम, चित्त के दर्पण की सफाई। दूसरा कष्टों से छुटकारा और महादवा निर्वापण। तीसरा श्रेय कैरव चंद्रिका वितरणम, भावों को प्रकट, आत्मा के जो शुद्ध भाव हैं वो प्रकट होना शुरू हो जाएँगे। उसके बाद विद्या वधु जीवनम, सारा ज्ञान जो है उसका सार प्रकट हो जाएगा। फिर आनंद का समुद्र बढ़ेगा, फिर हर कदम पे अमृत का आस्वादन होगा, फिर सर्वात्म स्नपनम, फिर आप में इतनी शक्ति आ जाएगी सारे जीव आपका हरिनाम सुनकर वो भी शुद्ध हो जाएँगे ना। केवल आप तो शुद्ध हो ही गए, आपके प्रभाव से बाकी लोग भी शुद्ध हो जाएँगे। सर्व आत्मा स्नपनम, सारे जीव शुद्ध हो जाएँगे। इसीलिए परम विजयते श्री Krishna संकीर्तनम ना, ये महिमा है श्री Krishna संकीर्तन की। इसलिए श्री Krishna संकीर्तन करना चाहिए हम सबको। तो यहाँ पे सात फायदे देखिए, सात प्रभाव है हरि नाम के, जो यहाँ पे आपको लिखा हुआ है, <clears throat> है ना। तो सारा सौभाग्य का उदय होता है जीवात्मा।
सौभाग्य, पहले कष्ट नष्ट होंगे और फिर सौभाग्य प्रकट होगा। तो चेतो दर्पण मार्जनम, the mirror of the heart is purified of the dust of material impressions, ये सब मैंने बता दिया है ना। To enjoy separately from Krishna and of bad habits, अनर्थ, अनर्थ निवृत्ति। फिर chanting extinguishes the suffering of the tremendous blazing fire of material existence. The spiritual master is receiving benediction from an ocean of mercy, just as a cloud pours water on a forest fire to extinguish it. So, the spiritual master delivers the materially affected world by extinguishing the blazing fire of material <coughs> existence. जैसे हम लोग प्रतिदिन सुबह गाते हैं गीत में कि संसार दावा नल लीढ़ लोका त्राणाय कारुण्य घना घनत्वम प्राप्तस्य कल्याण गुणार्णवस्य वंदे गुरो श्री चरणारविंदम। तो वही स्थिति जो है, जब हम गुरु के आ, आदेश को, हरिनाम जप करने के आदेश को गंभीरता से लेते हैं तो हम लोग और जप करना शुरू करते हैं, तब हमारे साथ ये होता है कि जो भी कष्ट है हमारे जीवन में वो सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। <clears throat> इसलिए श्रील प्रभुपाद कहते थे कि the most important instruction of the spiritual master is to chant 16 rounds daily. <clears throat> तो गुरु ने बहुत बहुत सारे आदेश दिए हैं, ये करो वो करो, ये भी करो वो भी करो वो भी करो, प्रचार भी करो, ये भी करो, मंदिर की सफाई करो, फेस्टिवल मनाओ, ये कई सारे इंस्ट्रक्शन है। लेकिन इन सब में जो सबसे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन कौन सा है, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण, सोलह माला जप करने का, उसको सबसे पहले सबसे ज्यादा प्राथमिकता देना चाहिए। तो <clears throat> तीसरा है कि नाम जप करने से हमको तीसरी अवस्था जो बताया कि श्रेय कैरव चंद्रिका वितरण, अद्भुत अद्भुत अनुभव होने लगेंगे आपको, है ना। अद्भुत अनुभव होगा एकदम, जो आध्यात्मिकता है ना, स्पिरिचुअल चीजें जो दिखना शुरू हो जाएँगी, है ना। आपको अद्भुत चीजें नहीं कहते किसी को, जैसे ऐसे भूत दिखने लगता है, किसी को नहीं दिखता, तो जिसको उसको वहीं पे दिखेगा, दूसरे को नहीं दिखेगा। उसे चैंटिंग में जब कोई एडवांस करेगा तो उसको कृष्ण मुस्कुराते हुए दिखेंगे या कुछ अद्भुत ऐसे एहसास होंगे, है ना। लेकिन आ, इस तरह के और आनंद न हृदय में कृष्ण के प्रति फीलिंग्स प्रकट होने लगेगी।
और पाप जो है सारे उसके नष्ट हो जाएँगे, खत्म हो जाएँगे, है ना। जितने उसने पाप किए हैं वो सब तीसरे स्टेज में खत्म हो जाएगा। फिर भक्ति विद्यावधु जीवनम, chanting is the life and soul of knowledge. फिर in the heart of a devotee who chants the holy name, Bhakti Devi, the bride of Lord, appears with her two sons, knowledge and renunciation. जो भी चैंटिंग करेगा उसके हृदय में ज्ञान और वैराग्य दोनों प्रकट होगा। ज्ञान भी आएगा, वैराग्य भी आएगा। हम समझ पाएँगे चैंटिंग करने से। ज्ञान का मतलब क्या? ज्ञान का मतलब है कि ये समझ में आएगा कि संसार में कोई सुख नहीं है, है ना। इसको कहते हैं ज्ञान। इस संसार में कोई सुख नहीं है और जो भौतिक इंद्रियाँ हैं वो किस प्रकार से हमको इस संसार में फंसा रही हैं, और सुख और दुख ये दोनों जो हैं वो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। ये सब जो ज्ञान है, मान अपमान, ये सबसे हम आत्मा का कोई संबंध नहीं है ना, इसलिए सबसे व्यक्ति प्रभावित नहीं होता है। इसको होते हैं वैराग्य। <clears throat> तो और फिर भगवान कृष्ण की लीलाएँ जो है हमको प्रकट होने लगेगा, है ना। हम लीला में प्रवेश हो जाएँगे, कृष्ण लीला कर रहे हैं, आप भी उसमें जाके घुस जाएँगे लीला में ना, साक्षात कृष्ण के दर्शन भी होंगे, है ना। वो लास्ट स्टेज, इसको कहते हैं भाव की अवस्था में। जब आठवीं स्टेज में पहुँच जाएँगे भाव में, भाव की अवस्था में, तो कृष्ण जो है वो आपको दिखेंगे। और प्रेम की अवस्था में कृष्ण आपसे लीला करना शुरू करेंगे, आपसे बात करेंगे हर चीज। और ये सब हो सकता है अगर हम लोग ध्यान से जप करेंगे, है ना। <clears throat> तो यहाँ पे बता रहे हैं कि one who is always engaged in hearing and chanting the holy name of holy name will remember the Lord in the hour of death and will be elevated to the spiritual kingdom. कि अगर कोई व्यक्ति ध्यान पूर्वक और हमेशा चैंटिंग हियरिंग में लगा हुआ है तो वो एक दिन भगवान को मृत्यु के समय दर्शन करेगा, मृत्यु के समय स्मरण करेगा और मृत्यु के बाद भगवत धाम चला जाएगा। तो ये भी नाम जप का प्रभाव है। अगर हम ध्यान से नाम जप जप करेंगे तो हम इस अवस्था को प्राप्त करेंगे। तो हमने चर्चा किया सात प्रभाव या बेनिफिट जो बोलते हैं, फायदे हरि नाम जप करने के। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को याद हो जाएगा ये। जब भी जब आप लोग करेंगे तो आपको क्या करना है, याद करना है, सात फायदे, इतने फायदे होने वाले हैं तो और मेहनत से करना चाहिए। जब इतने फायदे हो रहे हैं तो जित इस फायदे को याद कर रखेंगे ना बार बार जप करते समय। कई बार हम जप करते हैं और याद फालतू की चीज आती रहती, क्यों? क्योंकि हम लोग इन सब चीजों को याद नहीं करते। सातों याद कर लीजिए और उसी पे ध्यान लगाइए, है ना, कि इस महामंत्र का जप करने से क्या फायदा है, ये फायदा है, ये फायदा है, ये फायदा है, ध्यान से करो तब भी फायदा मिलेगा, है ना, तो फिर ध्यान से करेंगे हम। हम्म, दूसरा उसके अर्थ पे भी ध्यान लगा सकते हैं जप करते समय, है ना, कि हे राधा रानी, हे कृष्णा, हे राधा रानी, हाँ बोलो, <laughs> मुझे अब क्या चाहिए, हैं? तो हम लोग जनरल क्या बोलते हैं, अरे उसने मेरे को गाली दिया था कल, है ना, उसको पीटना पड़ेगा, है ना, है ना, पीटना पड़ेगा, ऐसे हम लोग बोलते हैं ना कि आ, उसने हमको गाली दे दिया तो हे कृष्णा, हाँ बोलो, आ, ये भक्त को पीट दिए, इसने मेरा जीना दुबर कर रखा है, है ना। यही सब हम बताते रहते भगवान को, है ना, जप करते समय। <laughs> उसने मेरे को बहुत परेशान किया है, है ना, तो मैं क्या करूं, अरे मैं आपका नाम जप करूं तो आप भी तो कुछ करो, है ना। तो हम लोग एक भक्त बोला कि हम नाम जप करते हमको क्या फायदा, हमारे दुश्मन का तो विनाश हो नहीं रहा है, विघ्न विनाशक तो गणेश जी हैं और नाम जप से तो विघ्न विनाश नहीं हो रहा है, दुश्मन का नाश नहीं हो रहा है, है ना। तो वही है कि हमारी छोटी छोटी समस्याओं को हल करने के लिए हमको नाम जप नहीं करना चाहिए, है ना। ये छोटी छोटी समस्याओं को में हम फंसे रहते हैं, इसलिए हम ना नाम जप ध्यान से नहीं कर पाते। वही बात हो कि मच्छर मारने के लिए तोप लेके आए। एक व्यक्ति बोला मेरे कमरे में बहुत मच्छर हो गया प्रभु जी, थोड़ा तोप दो इधर। तोप लेके आएंगे तो मच्छर मरे ना मरे कमरा जरूर उड़ जाएगा, है कि नहीं। उसी तरह से अपने जीवन की छोटी मोटी समस्याओं को दूर करने के लिए हम लोग जप करते हैं, सोचते हैं वो, वो जप करके सोचते हैं छोटी छोटी समस्याएं दूर हो जाए, ये वही है कि तोप से मच्छर मारने की जैसा है कि नहीं।
तो जब जो है भगवान का नाम जो है तो बहुत ना उत्तम चीज है, उसको छोटी छोटी चीजों में नहीं लगाने का, है ना। जैसे किसी व्यक्ति को आ, हीरे की पहचान नहीं थी, एक धोबी था, तो उसको हीरा दिया गया, ये लो, तो वो उस हीरे से कपड़ा धो रहा था, कपड़े को पत्थर नहीं मारते हैं, तो कपड़े से उसमें गंदगी निकाल रहा था, हीरे से कपड़े की गंदगी निकाल रहा है, है ना। तो क्यों? क्योंकि उसका वैल्यू उसको पता नहीं है। तो इसी तरह से हम लोग छोटी छोटी चीजों के लिए नाम जप को व्यर्थ कर देते हैं, है। तो टेम्प्रोरी प्रॉब्लम को सॉल्व करने से क्या मिलेगा, है ना। जीवन की छोटी छोटी समस्याएं तो बनी रहेंगी, तो हम लोग उसमें अगर फंस जाएंगे, उसमें डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे, उसी में हम अपना मानसिक और शारीरिक सारी शक्ति को उसमें बर्बाद कर देंगे, तो आध्यात्मिक प्रगति नहीं कर पाएंगे। तो उसे क्या करना चाहिए? टॉलरेट टॉलरेट करना चाहिए। जैसे मान लीजिए अभी बहुत ठंडी है, तो कितने लोग ठंडी के कारण जब मैं यही सोचते रहते बहुत ठंडी है, बहुत ठंडी है प्रभु, ठंडी दूर कर दो प्रभु, ठंडी दूर कर दो प्रभु, बहुत ठंडी है प्रभु। कोई करता है ऐसे? नहीं करता। क्यों? ठंडी लग रही है, कष्ट भी है, लेकिन उस पर ध्यान नहीं है, है कि नहीं? उतना इम्पोर्टेंट नहीं मानते हैं, है ना। स्वेटर पहन लिए ठीक है, लेकिन उसका इतना टेंशन नहीं लेते हैं। उसी तरह से हर चीज के साथ किया जा सकता है। कोई हमको गाली दे दिया, हम टेंशन नहीं लेते, उसके क्या करना है, है ना। भगवान जप करते समय ये कहने, हे कृष्ण, हे राधा रानी, है ना, हाँ बोलो, हाँ, क्या करना है, हाँ, सब्जी की सब्जी नहीं है घर में, लेके आ जाऊं, बेटा बात नहीं सुन रहा है, नहीं प्रभु नहीं सुन रहा है, थोड़ा ऐसा कुछ करो कि बेटा भी बात सुनने लगे, है ना। <laughs> ये सब छोटी छोटी चीजों में हम फंसे रहते हैं और भगवान को भी फंसा के रखते हैं, है ना। आप सुनो बा, बात को। <clears throat> जैसे एक व्यक्ति था, उसने तपस्या किया और तपस्या के बाद जो है भगवान ब्रह्मा जी प्रकट हुए, है ना, वरदान देने के लिए। बोले ब्रह्मा जी तुम्हारी तपस्या में बहुत प्रसन्न हुआ, वरदान मांगो। तो बोला कि है ना, देखिए मैं बहुत दिनों से रबड़ी नहीं खाने को मिला है ब्रह्मा जी, है ना, तो थोड़ा आप ना थोड़ा रबड़ी का व्यवस्था करा दो, है ना, तीन वरदान दे दीजिए। तो पहला वरदान रबड़ी, दूसरा दूसरा कि देखो बहुत दिनों से है ना पेड़ पे लटक के तपस्या किया, अभी तक घर बना नहीं पाए, एक घर बनवा दीजिए। ब्रह्मा जी बोली पागल आदमी, इतना तपस्या के बाद छोटी छोटी चीज मांग रहा है मेरे से, है ना।
मूर्ख हो तुम, मैं ब्रह्मा हूँ, इतने दूर से आया कुछ बड़ा मांग लो। बोला, नहीं नहीं, आप अभी पूरी बात तो सुनिए। हाँ बोलो, तीसरा वरदान क्या है? बोले, तीसरा वरदान ये दीजिए कि जब चाहूँ तब तीन वरदान मांग सकूँ। अब ब्रह्मा जी फंस गए। ठीक है, जाओ। फिर जैसे ही अभी गए ही थे, पाँच मिनट तुरंत बोला, ब्रह्मा जी फिर से आ जाइए। हाँ हाँ बोलो। तीन वरदान दीजिए। क्या है, घोड़े की व्यवस्था कर दीजिए। हाँ और दूसरा तो घोड़ा पे खाना करेगा उसको साफ करने की व्यवस्था कीजिए। और तीसरा, जब चाहो तब तीन वरदान मांगो, है ना। छोटी छोटी चीजों के लिए हमको भगवान को परेशान नहीं करना चाहिए, है ना, बचा के रखना चाहिए, है ना। इमरजेंसी के लिए जब कुछ बिल्कुल संकट में फंस जाए, कोई उपाय ना, तब उस समय भगवान को याद करना ना। कि भगवान को हमें नौकर के रूप में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, है ना। कि कोई घर नौकर, ए नौकर इधर आ जा, थोड़ा यहाँ झाड़ू लगा दे, ए नौकर थोड़ा इधर कर दे। इस तरह से हम भगवान को छोटी छोटी चीजों के लिए परेशान नहीं, बल्कि हमें सह लेना चाहिए। क्या करना चाहिए? है, क्या दिक्कत है, ये सब तो, तो चलता ही रहेगा संसार में, ये तो बहुत संसार है ना। अज्ञानता से ऊपर उठ के हमें वैराग्य निश्चित होके अपने कर्म करते रहने चाहिए और भगवान से ही करना चाहिए कि हे प्रभु, मुझे माया की सेवा से बाहर निकाल के अपनी प्रेममयी सेवा में लगा लीजिए, मुझे अपना सेवक बना लीजिए, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, है ना। और कैसे पता चलेगा कि भगवान आपसे खुश है कि नहीं है? हुँ? कैसे पता चलेगा? तो अगर भगवान आपको अपनी सेवा में लगा के रखे हैं, इसका मतलब भगवान आपसे खुश हैं। अगर आपको भगवान सेवा दे रहे हैं, इसका मतलब खुश हैं। कैसे पता चलेगा कि आपका एम्प्लॉयर, आपका बॉस आपसे खुश है? आपको नौकरी से निकाल नहीं रहा है, इसका मतलब खुश है, है ना। नहीं तो जिस दिन नाराज हो जाएगा तुरंत नोटिस दे देगा, कल से बताइएगा। <laughs> तो अगर Krishna हमको सेवा दे रहे हैं तो और क्या चाहिए? हे प्रभु, भगवान क्या चाहिए बोलो? प्रभु कुछ नहीं चाहिए, बस आप अपनी सेवा देते रहना हमें। हैं? धन नहीं चाहिए, हैं? अनुयायी नहीं चाहिए, घर की व्यवस्था कर दूं, नहीं प्रभु ये सब नहीं चाहिए, सब लेके क्या करूंगा, ये तो नष्ट हो जाएगा, है ना। आप अपना प्रेम दे दो, आपसे प्रेम करूं बस, और कुछ नहीं चाहिए मुझे।
तुम्हारे सारे रोग नष्ट कर दूं। प्रभु अगर वो आपकी सेवा के लिए जरूरी हो तो कर दीजिए, अगर आपको लगता है तो। लगता है जरूरी नहीं है मत कीजिए, है ना, आपके ऊपर है, है ना। आपको जो उचित लगे वो कीजिए, है ना। आपकी जो इच्छा है उसी में मेरी इच्छा है, आपकी जो उसमें खुशी है उसी में मेरी खुशी है। इस भाव में स्थित होकर हमें जप करना चाहिए। तो मैं यही विराम करूंगा कि जप करते समय हमें प्रेम की अवस्था को प्राप्त करने के लिए रिक्वेस्ट करना चाहिए भगवान को, क्योंकि अगर हमने भगवान से प्रेम कर लिया तो भगवान हमारे हो जाएंगे। जब भगवान हमारे हो गए तो फिर और किस चीज की जरूरत है। भगवान ने हमें अपना लिया तो फिर और क्या चाहिए, है ना। फिर कोई दुनिया की ताकत नहीं छू सकती हमको, है ना। <clears throat> कई बार ये भी होता है कि भक्तों को कष्ट क्यों होता है, भक्ति करते समय कष्ट क्यों होता है? तो वो कष्ट जो है वो दो कुछ कारणों से होता है, दो तीन कारण है उसके। इसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण ये है कि भगवान जो है चाहते हैं कि मेरे भक्तों के जो भी कर्म हैं वो कट जाएं जल्दी से जल्दी, ताकि दोबारा उनको आने का अवसर ना मिले, है ना। जैसे किसी के ऊपर लोन है, है ना, जैसे किसी के ऊपर बहुत लोन होता है तो व्यक्ति चाहता है कि जल्दी जल्दी चुका दे ताकि लोन फ्री हो जाए। तो इसी तरह से हमने कुछ ऐसे कर्म किए हैं पिछले जन्मों में, तो उसके कारण कष्ट होता है कई बार भक्तों के ऊपर। लेकिन वो भी मतलब शास्त्र बताते हैं कि वो भी भक्त जो भक्ति में भगवान के लग जाते हैं उनके कर्मों का प्रभाव नहीं होता है उनके ऊपर। <coughs> उनको कष्ट, भक्तों को कष्ट का मेन जो कारण है वो ये है कि भगवान दिखाना चाहते हैं भक्तों को कि भक्तों की परीक्षा लेते हैं। क्या करते हैं? भक्तों की परीक्षा लेते हैं कष्ट देकर कि खुशी में तो ये भक्त, इसने मेरी भक्ति की है, कष्ट में करेगा क्या, है ना। क्योंकि भक्त बोलते हैं ना भगवान से, प्रभु ना ही मांगी देह सुख, हे प्रभु मैं देह सुख नहीं चाहता, ये नहीं चाहता, वो नहीं चाहता। तो भगवान फिर आपको कष्ट देकर चेक करेंगे कि तुमने सही बोला था या गलत बोला था, है ना। तो कोई बोलता है ना कि मैं, मेरा सारा जीवन आपके लिए समर्पित है, तो कैसे पता चलेगा? विश्वास करने से पहले क्या करेंगे आप? उसको चेक करेंगे, है ना। चेक करेंगे ना कुछ ऐसी स्थिति में डाल के, है ना। तो उसी तरह से भगवान हमको कष्ट की स्थिति में डाल के टेस्ट लेते हैं, परीक्षा लेते हैं। और जब टेस्ट में कोई पास हो जाता है तो फिर भगवान उसको कष्ट नहीं होने देते, हम्म? इसलिए भक्तों को टेस्ट के समय परेशान नहीं होना चाहिए। क्या करना चाहिए? Krishna का स्मरण करना चाहिए, हैं? मारो भी राखो भी जो इच्छा तुहार, नित्य दास प्रति तू आय अधिकार। हे प्रभु, आपका पूरा अधिकार है, आप चाहे मेरी मारे, मेरी रक्षा करें, जैसे भी रखे। आपकी खुशी अगर इसमें है कि मैं कष्ट झेलूं तो आपको उससे खुशी मिलेगी, तो मैं वो कष्ट भी मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी है। ये भाव। और जैसे कोई व्यक्ति ऐसे प्रार्थना करता है, भगवान का हृदय उसके प्रति प्रेम से भर जाता है, है ना। भगवान उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं ऐसे भक्त के लिए, ठीक है ना। इसलिए आप सब जो है वो भगवान से इस तरह का संबंध विकसित कीजिए, है ना। बाकी सब तो छोटी छोटी चीजें हैं। भगवान के प्रति समर्पण भाव, भगवान से प्रेम भाव, जब ये हो जाता है तो भगवान हमसे दूर नहीं है, चौबीस घंटे हमारे साथ हैं, है ना। वो हमारी रक्षा करेंगे, है ना, और हमको कोई समस्या नहीं आएगी। और यही जीवन का लक्ष्य है कि हम Krishna के हृदय में स्थान बना सके अपने लिए। हम्म? <clears throat> Krishna हमसे पूछेंगे क्या चाहिए तुमको, बोलो। बोले हमें आप चाहिए, आपकी सेवा चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। क्या चाहिए? हमें आप चाहिए और आपकी सेवा चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, है ना। ठीक है, तो किसी का कोई प्रश्न है तो आप लोग पूछ सकते हैं। यस, दिव्यास, दिव्यांश सिंघल,
Hare Krishna Prabhu ji, धन्यवाद प्रणाम। Prabhu Ji, मेरा प्रश्न ये था कि इस पूरे प्रोसेस में अ, उत्साह और धैर्य कैसे बनाकर रखे?
थैंक यू, बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। कि इस प्रोसेस में मतलब कई बार कष्ट जब आता है तो है ना धैर्य टूट जाता है, है ना। हम सब जानते हैं, फिर भी कब तक, कब तक सहते रहेंगे, है ना। फिर बाद उत्साह जवाब देने लगता है कि नहीं नहीं, मुझे नहीं लगता है कि भगवान है, या भगवान पता नहीं सुन भी रहे हैं कि नहीं रहे हैं, है ना। तो बहुत सरल उत्तर है इसका, है ना? भुक्ति मुक्ति स्पृहा विहीन जे भक्त, लभईते ताको संग अनुरक्त। मानस देह गेह जो किछु मोर, अर्पिलु तुआ पदे नंद किशोर। जो भक्त हैं, जो भुक्ति मुक्ति मुक्ति की इच्छा भी नहीं करनी है। क्या? मुक्ति की भी इच्छा नहीं करनी। मुक्ति का मतलब क्या? दुखों से छुटकारा, इसको बोलते हैं मुक्ति। है? भुक्ति मतलब सुख की इच्छा। है? कुछ लोग सुख की इच्छा करते हैं, कुछ लोग दुखों से छुटकारा चाहते हैं। जो दुखी होता है वो मुक्ति चाहता है। हम्म? क्या चाहता है? मुक्ति, मुक्त हो जाऊं, दुखों से मुक्त हो जाऊं, है ना? तो जो भक्त होता है, ऐसे भक्तों को ढूंढिए जो भुक्ति और मुक्ति की इच्छा से मुक्त हैं। वो केवल क्या चाहते हैं? प्रेम। तुम्हार सेवाय जते क दुख सेई त परम सुख। भक्तिविनोद ठाकुर जी लिखते हैं, हे प्रभु, आपकी सेवा में जितना दुख मिलता है ना, उतना ही मुझे आनंद आता है, है ना, उतना ही मुझे आनंद आता है, है ना। आपकी सेवा, आपने मुझे इस काबिल समझा, आपने मुझे इस लायक समझा कि आपने ऐसी सेवा दी जिसमें दुख है। क्योंकि सुख वाली सेवा तो सब लोग कर लेते हैं, दुख वाली सेवा करने वाला भक्त बहुत कम होता है। आपने मुझे चुना, थैंक यू, <laughs> है ना। किसी को बोला जाए कि आप ये सेवा कीजिए और इसमें आपको बहुत इज्जत मिलेगा, मान मिलेगा, सम्मान मिलेगा, तो लाखों भक्त आ जाएंगे उसको करने के लिए, लाइन लग जाएगी, है ना। लेकिन ऐसी कोई सेवा दे इसमें आपको गाली पड़ेगी, है ना, हो सकता है कि आपको, है ना, आपका हाथ पैर भी टूट सकता है। कितने भक्त आएंगे, प्रभु उनको दे दीजिए, है ना, नरहरि प्रभु को दे दीजिए वाला सेवा। वो कल बहुत ध्यान से जप कर रहे थे, मुझे तो सुख वाली सेवा चाहिए जिसमें, जिसमें सम्मान मिले, जिसमें खूब पैसा मिले, खूब प्रतिष्ठा मिले, है ना। तो भगवान जानते हैं कि ये भक्त तभी तक मेरे साथ टिकेगा जब तक इसको सम्मान मिलता रहेगा, सुख मिलता रहेगा, है ना। तो आप देखते हैं, कहते हैं, दोस्त की पहचान कब होती है? दुख के समय में जो साथ में खड़ा रहता है वही वास्तविक दोस्त है।
है ना? सुख के समय जो खड़ा है तो मान लीजिए कि ये लोग दोस्त नहीं है। इसलिए भगवान जो हैं, हालाँकि उनके साथ कोई दुख नहीं है, लेकिन पहचानने के लिए दुख क्रिएट करते हैं, दुख वाली सेवा क्रिएट करते हैं और फिर टेस्ट करते हैं इस समय कौन टिकता है। उस समय जो टिक गया ना, फिर उसको कभी दुख नहीं होगा। भगवान उसको इतना सम्मान देते हैं, इतना ऊंचा कर देते हैं, सारी दुनिया उसको प्रणाम करती है। लेकिन आप देखो जो भी महान संत हुए हैं उनको इस परीक्षा से गुजरना पड़ा है और फिर सब कष्ट की सेवा देते हैं भगवान। माधवेंद्रपुरी को बोले जाओ 2000 किलोमीटर जगन्नाथपुरी जाओ पैदल, वहाँ से चंदन लेके आओ, मुझे गर्मी लग रही है। क्या आपको लगता है भगवान गर्मी लग रही थी? नहीं, वो तो परीक्षा ले रहे थे, है कि नहीं, है ना? और माधवेंद्रपुरी ने बोले प्रभु मैं ही मिला था क्या आपको? प्रभु इतने सारे भक्त हैं, सब किसी को भी तो आप बोल सकते हैं, है? ये सारे कठिन सेवाएँ मेरे को क्यों देते हैं आप, है ना? ऐसे नहीं बोले तो खुश हो गए, है ना, खुश हो गए, है ना, कि आपने इस काबिल समझा मुझे, मुझे अपना माना, तब तो आपने मुझे ऐसा सेवा दिया जिसमें कष्ट है, है कि नहीं? यही प्रेम का लक्षण है। तो जिससे भगवान जिसको अपना मानते हैं उसको इस तरह की सेवाएँ देते हैं। जब हम ऐसे भक्त जो इस तरह की मानसिकता रखते हैं उनके साथ रहेंगे, उनसे संग करेंगे, उनसे श्रवण करेंगे, तो हम नारद धैर्य बहुत धैर्य नहीं, आनंद भी आएगा आपको। कष्ट में ज्यादा आनंद आएगा, है ना? कष्ट की सेवा आएगी तो और खुश हो जाएँगे, अरे प्रभु ने हमें इतने लायक समझा, कष्ट वाली सेवा दी मुझे, तो इसका मतलब अपना मानते हैं, है ना? अपना मानते हैं तब तो कष्ट वाली सेवा दी है कि नहीं? समझ में आया? तो इस, इसको बार बार स्मरण करने से, सुनने से, इस तरह के प्रवचन सुनने से हमको प्रेरणा मिलती है, है ना?